नमस्कार, मैं Apoorva from MNS news live. Station पर मिली तीन माह की अज्ञात बच्ची, मां के तलाश में मचा हड़कंप। रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म क्रमांक दो और तीन पर उस समय यात्रियों में हड़कंप मच गया जब तीन वर्ष के बच्ची को बैठने के चबूतरे पर अज्ञात अवस्था में रोता बिलखता देखा गया। एक शाल में लिपटी हुई यह बच्ची उमस और गर्म लपटों के कारण जोर-जोर से रोने पर स्टेशन पर मौजूद यात्रियों का ध्यान उस पर गया। इस घटना से कुछ समय के लिए रेलवे स्टेशन पर हड़कंप मच गया। अपनी पहचान छुपाने और जिम्मेदारियों से मुंह मोड़ने के उद्देश्य से बच्ची को ऐसे स्थिति में लावारिस छोड़ने की संभावना जताई जा रही है। चाइल्ड लाइन और लोहा मार्ग पुलिस तुरंत हरकत में आने के कारण बच्ची सहित सही सलामत है। जानकारी के अनुसार इस घटना की जानकारी आरपीएफ को देते हुए आरपीएफ ने तुरंत रेलवे चाइल्ड लाइन के प्रतिनिधि को सूचित किया। प्रतिनिधि अपने टीम के साथ घटनास्थल पर पहुंच बच्ची को उठाकर प्लेटफॉर्म क्रमांक एक पर स्थित कक्ष में ले गए। गंगा में मैजिक दिखाने उतरा जादूगर लापता, स्टील की चेन बांधकर गया था पानी में। एक भारतीय मैजिशियन के जादू का करतब दिखाने के दौरान गायब होने की खबर है। बताया जा रहा है कि मैजिशियन ने खुद को स्टील की चेन और रस्सी से बंधवाया और फिर यह कहकर गंगा नदी में छलांग लगा दी कि वह कुछ देर में बाहर आ जाएगा, लेकिन जब काफी देर तक बाहर नहीं आया तो लोगों ने पुलिस को बुलाकर उसकी खोज करवा ली, लेकिन अभी तक मैजिशियन का कुछ पता नहीं चला। मैजिशियन ने वर्ष पहले इसी जगह ऐसा ही करतब सफलतापूर्वक किया था। यह घटना बंगाल में घटित हुई। MNS NEWS LIVE की खबरें देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से MNS Hindi ऐप download करें और इस channel को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।